नमस्कार, मैं डॉक्टर .सुरेन्द्र सिंह, assistant professor, B S R government arts college Alwar, राजनीति विज्ञान विभाग। मैं आज आपको बी ए पार्ट फर्स्ट के राजनीति विज्ञान के सेकंड पेपर भारतीय राजनीतिक विचारक के प्रथम अध्याय मनु में से मनु की सामाजिक व्यवस्था का अध्ययन करवाऊंगा, जिसमें मुख्य रूप से उसके वर्ण व्यवस्था की अध्ययन है। मनुस्मृति अपने राजनीतिक दर्शन की तुलना में अपने समाज दर्शन के लिए अधिक प्रसिद्ध है। यद्यपि वर्तमान काल में मनुस्मृति की समाज व्यवस्था अत्यंत विवादास्पद है, किंतु अतीत काल में इसे भारतीय या हिंदू समाज व्यवस्था का मुख्य आधार माना जाता था। मनु की सामाजिक व्यवस्था की विशेषताएं। नंबर एक, समाज की दैवीय उत्पत्ति एवं सावयव प्रकृति। मनु के अनुसार जब राज्य नहीं था तो संसार में सर्वत्र अराजकता, भय एवं मत्स्य न्याय था। इस दुखद स्थिति से मुक्ति दिलाने के लिए ईश्वर ने राजा की उत्पत्ति की या राज्य की उत्पत्ति। इस विवरण से यह स्पष्ट है कि मनु ने राज्य के अभाव में समाज के अस्तित्व की धारणा स्वीकार नहीं की। वस्तुतः राज्य की उत्पत्ति के साथ ही समाज की स्थापना होती है। राज्य की उत्पत्ति दैवीय है, अतः इसके साथ ही स्थापित होने वाले समाज एवं इसकी व्यवस्था का आधार भी दैवीय है। अन्यत्र मनु ने समाज के विभिन्न वर्णों की उत्पत्ति भी दैवीय बताई है। मनुस्मृति ने संपूर्ण सृष्टि की रचना के बारे में सावयव सिद्धांत को स्वीकार किया है और इस सृष्टि सिद्धांत के अनुसार ही समाज की रचना के लिए भी सावयव सिद्धांत को प्रस्तुत किया है। मनुस्मृति का मत है कि उस विराट पुरुष के अर्ध शरीर से पुरुष एवं शेष अर्ध भाग से नारी जगत की उत्पत्ति हुई है, नर और मादा की प्रभु के अर्ध शरीर से। समाज की भली भांति वृद्धि, शांति, समृद्धि और प्रगति के लिए उस विराट पुरुष के विभिन्न अंगों से क्रमशः ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र की उत्पत्ति हुई है। मनुस्मृति के विवरण से ज्ञात होता है कि रचना एवं संगठन की दृष्टि से समाज रूपी शरीर के चार वर्ण ही उसके चार अंग हैं और इन अंगों में अनुपूरकता व निर्भरता पाई जाती है। नंबर दो, समाज व्यवस्था का आधार धर्म एवं राज्य। मनु ने समाज व्यवस्था के स्थायित्व एवं कुशल संचालन के लिए विभिन्न नैतिक नियमों और मूल्यांकन मूल्यों एवं विधियों को आवश्यक माना है, जिन्हें मनु ने संयुक्त रूप से धर्म कहा है।
धर्म कहा है। समाज की सावयव प्रकृति के अनुसार ही मनुष्य ने धर्म के दो प्रकार बताए हैं, सामान्य धर्म और विशिष्ट धर्म। जहाँ सामान्य धर्म समाज रूपी संपूर्ण शरीर से संबंधित है, वहाँ ही विशिष्ट धर्म इस सम, समाज शरीर के वर्ण, जाति, कुल, ग्राम आदि विशिष्ट अंगों से संबंधित है। मनु ने धर्म के साथ ही राजा को भी समाज व्यवस्था का मुख्य आधार माना है, क्योंकि राज्य के अभाव में समाज व्यवस्था का अंत हो जाता है और कष्टकारी अराजकता प्राप्त होती है। तीसरी बात बताइए समाज की वर्ण व्यवस्था। मनुस्मृति में वर्णित समाज के संगठन का सूत्र वर्ण व्यवस्था है, जिसकी निम्न विशेषताएं हैं। नंबर एक, चारों वर्णों की दैवीय उत्पत्ति और उनके कर्तव्य। मनु के अनुसार समाज की रचना चार वर्णों के सहयोग से हुई है। इन चारों वर्णों की उत्पत्ति ब्रह्मा के विभिन्न अंगों से हुई है, जैसे ब्रह्मा के मुख से तो ब्राह्मण, और क्षत्रिय बाहु से क्षत्रिय, उरु से वैश्य और पैरों से शूद्र को उत्पन्न किया है। ब्रह्मा के जिस अंग से जिस वर्ण की उत्पत्ति हुई है, उसी अंग के कार्य के अनुसार इन वर्णों के लक्षण और कर्मों को तय किया गया है। वस्तुतः प्रत्येक वर्ण के कार्य संपूर्ण समाज के प्रति उसके कर्तव्य है। अतः मनु ने इन कार्यों को वर्णों का स्वधर्म कहा है। मनुस्मृति के अनुसार ब्राह्मण का स्वधर्म है अध्ययन और अध्यापन, यज्ञ करना और कराना, दान लेना और देना। यह उल्लेखनीय है कि यहाँ प्रमुख रूप से वेद का अध्ययन व अध्यापन पर बल दिया गया है। सामान्य रूप से यह धर्मशास्त्रों, स्मृतियों एवं धर्मसूत्रों के बारे में भी लागू होता है। मनुस्मृति ने क्षत्रिय के स्वधर्म में निम्नलिखित कर्तव्य गिनाए हैं, जैसे अध्ययन करना, यज्ञ करना, दान देना, शस्त्रों को धारण करना, प्राणियों की रक्षा करना। वस्तुतः क्षत्रिय का प्रमुख कर्तव्य है मनुस्मृति द्वारा प्रतिपादित सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था की रक्षा करना। वैश्य का स्वधर्म है अध्ययन करना, यज्ञ करना, दान देना, पशुपालन, कृषि कर्म करना, वाणिज्य द्वारा धन कमाना आदि। इस प्रकार वैश्य का प्रमुख कर्तव्य समाज की आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति करना। मनु ने शूद्र का स्वधर्म बताया है कि वह ईर्ष्या, निंदा, अभिमान आदि दोषों को छोड़कर उपरोक्त तीनों वर्णों की यथासंभव सेवा करे और इसी एकमात्र कर्म को करते हुए जीवन बिताए। दूसरी बात आती है इसकी वर्ण व्यवस्था में कि वर्ण व्यवस्था में श्रम विभाजन, कार्य विशिष्टीकरण और हस्तक्षेप का नियम। वर्ण व्यवस्था में श्रम विभाजन मनुस्मृति द्वारा वर्णित वर्ण व्यवस्था प्राचीन भारतीय समाज में श्रम विभाजन की प्रणाली को प्रकट करती है। समाज की बौद्धिक, सैनिक एवं आर्थिक आवश्यकताओं की पूर्ति क्रमशः ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य वर्णों के द्वारा की जाती है। इन तीनों वर्णों से संबंधित व्यक्ति जीवन भर केवल अपने वर्ण से संबंधित कार्य को ही करते हैं, जिससे उन्हें अपने कर्म में विशेष कुशलता प्राप्त हो जाती है और इस प्रकार वर्ण व्यवस्था में कार्य के विशिष्टीकरण का नियम लागू होता है। मनु के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को केवल अपने वर्ण के कार्य को ही करना चाहिए और उसे अन्य वर्णों के कार्यों को न करना, स्वयं न करना चाहिए, न उसके कार्य में बाधा डालनी चाहिए, न अन्य वर्णों को निंदा करनी चाहिए। इस प्रकार वर्ण व्यवस्था के संचालन में अहस्तक्षेप का नियम भी लागू होता है, किंतु इस नियम का अपवाद भी है। ब्राह्मण का विशेष दायित्व है कि वह अपने स्वधर्म का पालन करने के साथ ही अन्य वर्णों से भी उनके स्वधर्म का पालन कराए। क्षत्रिय का विशेष दायित्व है कि वह उन व्यक्तियों को दंडित करे जो स्वधर्म का पालन नहीं करते हैं। वर्ण व्यवस्था में निहित श्रम विभाजन, कार्य विशिष्टीकरण तथा अहस्तक्षेप का नियम शूद्र वर्ण पर भी लागू होता है, किंतु कुल मिलाकर उसकी स्थिति उपरोक्त तीनों वर्णों से अलग है। वह श्रम विभाजन की दृष्टि से समाज की शारीरिक श्रम से संबंधित आवश्यकताओं की पूर्ति करता है और कार्य विशिष्टीकरण की दृष्टि से उसका एकमात्र कार्य क्षेत्र है उपरोक्त तीनों वर्णों की समर्पित भाव से सेवा करना। अहस्तक्षेप का सिद्धांत शूद्र पर कठोरतापूर्वक लागू होता है। यदि वह अन्य वर्णों के कार्यों में हस्तक्षेप करने का और उनके कार्यों का अनुकरण करने का प्रयत्न करता है तो वह कठोर दंड का पात्र होगा। तीसरी बात है वर्ण के अनुसार व्यक्ति का स्तर, कर्तव्य और अधिकार। तो इसमें हमने उसके समाज दर्शन के कुछ भाग के बारे में पढ़ा, बाकी अध्याय हम दूसरे अध्याय उसमें वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।